अप्पमाद बग्गो कथा नमबर 24 टू पॉइंट फॉर ये जो कथा है कहानी है ये राजगे की है राजगे को राजगीर भी बोलते हैं राजग्रह भी बोलते हैं ये मगद जो पदेश है उसकी राजधानी है राजगेर है या राजगीर और वहां की ये कथा है कथा कि जो नायक है उनका नाम है कुम्ब गोसक राजगीर में या राजगेह में एक बार बड़ी महामारी हो गई वाइरल डिसीज हो गई चारो तरफ लोग बहुत तेजी से मन लगे जैसे अधिकतर महा पलैग फैला करता जब लोग मन लगे तो वहां का जो नगर सेथी था यानि जो नगर का सबसे बड़ा सेथ था सेथी दंपत्ती वो दोनों इसकी चपेट में आ गए और उनको ये पता चल गया कि अब हम मरने वाले हैं इस महामारी का कोई इलाज नहीं है उन दिरों कोई वाइरल डिसीज का इलाज भी नहीं होता था तो उन्होंने अपने पुत्त को जो कुम्बु घोसक है उसको बलाया और उसको समझाया उसको कहा कि देखो तुम अभी इस बीमारी की चपेट में लपेटे में नहीं आये हो सुरक्षित हो हम चोकी लपेटे में आ गए हैं हमारा मरना निश्चित है और हमने बहुत अधिक धन कमाया है जो उस जगह पर गड़ा हुआ रखा है आपको दिखा देते हैं यहां बहुत अधिक धन है जो आपके जीवन भर और आपके पीडियों तक ये काम आएगा मगर अभी इसको उपियोग करने का निकालने का समय नहीं है क्योंकि सभी लो कुम्भु कोसक बहुत समझधार था बहुत सुसील था सज्जन था सइयत था बहुत बुद्धिमान था और बहुत ज़्यादा आग्या करे था उसने सारी वस्तु इस्थिति का अवलोकन किया और अपने जो माबाप थे उनसे आग्या ले और राजगह छोड़के चला गया उसके माबाप ने ये भी बताया कि बहुत सा समय बीच जाने के बाद यहां राजगह में बापिस आना जब ये बीमारी पूइते से खतम हो जाएगी वो जंगल में चला गया राजगह छोड़के रहने लगा मजदूरी करने लगा फल खाने लगा अरणे में तो वहां रहते रहते उसे लगबग काफी समय हो गया और वो छोटे से जवान हो गया जवान होने के बाद उसने सोचा कि अब राजगह में जाना चाहिए तो वो बापिस राजगह आता है राजगह में राजगह में राजगह में राजगह का राज चल रहा है तो उसने कहा कि अगर मैं धन सारा सोचा उसने कि अगर मैं सारा धन निकाल कि उसका अपयोग करूँगा तो लोग मुझे संसे की दश्टी से देखेंगे, राजा के पास पकड़ के ले जाएंगे और मैं ये सिद्ध नहीं कर पाऊंगा कि ये धन मेरा है और राजा सारा धन ल इन विसार गया नोकरी की कुछ कहानियों में आता है कि उसने गाउ में चौगिदारी शुरू करी परहल उसने काम सुरू किया वहीं रहने लगा और वहीं रहते हुए उसने देखा कि उसका जो पैसा है वो स्वक्षित है या नहीं? पैसा उसका सुख्षित था एक समय राजा को पिरजा से टेक्स से खटा करने का revenue खटा करने की आवशकता पड़ी क्योंकि उसे कोई बड़ा काम नगर में करना था कोई बड़ा उससर जलसा करना था सभी पे उसने टेक्स को impose किया लगाया और सभी से टेक्स माना जो नगर में रहते थे कुम्भु कोसक को भी टेक्स देना था तो उसने सोचा कि मैं खजाने से कुछ कासारपन यानि मुद्राय निकाल के दे देता हूँ उसने वो मुद्राय निकाल के राजा को दान में दे दी दान में देने के बाद में राजा का थोड़ा सा चूंकि बुद्धी में राजा बहुत तेज था उसका दिमाग थोड़ा ठंका कि ये जो व्यक्ति है इसका जो हाव भाव हैं वो आम मजदूर जैसे नहीं है और इसका जो पैसा दिया है वो पैसा भी काफी पुराना है ये कहां से लेगाया उसने अपने जासूस वगरा वहां लगाये और उसको पता चला कि इसके पास में काफी पैसा है उसने उसको पकड़ कर अपने पास बुला लिया उससे पूछा के बताईए पूरी कहानी क्या है पूरी स्टोरी क्या है कुम्भु कोसक ने अपनी सारी वस्तोई सिती बताई और सारी सच्चाई बताने के बाद में उसने बताया कि ये मेरे पिता ने जो धन संपत इखटी की थी ये वही है विम्भी साथ चोकी खुद भी बहुत जादा विपसी था उसने उसकी बाद को परखा जाचा और उसको यकीन करने के बाद में सारा उसको धन बापिस देने के बाद में उसको नगर सेट की दुबारा से उपादी दे दी और उसको अपनी एक पुत्री भी उससे शादी की फिर एक बार वो उसको लेके भग्नवान बुद्ध के पास, भंगवान बुद्ध के पास, भगवा के पास, सुकतों के पास, तथाकत के पास गया और वहाँ जाके उसने सारी कथा बताई कैसे कैसे कुम्बु को सकने कितने ध्यान से, कितने सुभ यानि सुची कर्म से, कितना सहिया से, कितना इसमर्ती से सोचते हुए उसने अपने जीवन को काटा और अपने धन को और अपने आपको बचाया तब भग्णवान बुद्ध ने ये गाथा वहाँ पे गई जो गाथा नमबर अपमादवगों की 24 नमबर की यानि 2.4 अपमादवगों में आती है धंपत के अंतर गाथा इस प्रिकार है उठान वतो सती मतो सुची कम्मस निसम करिनो उठान वतो सती मतो सुची कम्मस निसम करिनो सैय तस चै धं जीविनो अपमतस यसो भिवड़ती इसमें जो उठान वतो है उठान वतो का मतलब है जो उठान करने वाला होता है यानि अपने को उठान करने वाला या धोकसील करने वाला या अपनी महनस से उपर उठने वाला होता है सती मतो का मतलब है सती मतो का है जो इसमती से आता है यानि कि जो इसमती में रहता है, सती में रहता है, सती जो आता है वो बहुत positive सब्ध है जो विपस्टना के अंदर बार बार बताय जाता है सती का मतलब है कि आपको समता में रहना है समता में मतलब कि जब वो बहुत ज़्यादा परिवार उसका भरा पुरा था तब भी वो सांग था, समता में था जब प्लैक की बीमारी फैली, महामारी फैली, वायल डिसीज फैली तब भी कुम गोजक समता में था वो बहुत ज़्यादा व्यक्र नहीं था, उदास नहीं था, परशान नहीं था जब वो बापिस आया, तब उसने अपना धन देखा, तब भी वो खुशी से नहीं उचला बहुत ज़्यादा इसमती में रहा, समता में रहा, सती में रहा और जब राजा ने उसको पकड़ा तब भी वो बहुत बिल्कुल शान था उसने कोई प्रिटिकर याशी नहीं दी, वो बिल्कुल समता में था और जब राजा ने अपनी लड़की की शादी की और भगवान बुद्गे पास लेके गया वो तब भी समता में था यानि शुरू से लेके आखीर तक वो समता ही में रहा समता उसका सबसे बड़ा वल था तो वो सती मानो था सुची कमस्य सुची कमस्य का मतलब है सुची जो बोलते हैं पाली में ये आज की जो भासा है जिसको संस्कायद भासा बोलते हैं में होता है सुची कम का मतलब है सुची कम वाला था, अच्छे काम करने वाला था, निसम कारिनो, निसम का मतलब होता है सोच कर काम करने वाला, निसम माने सोच कर देख कर काम करने वाला, यानि वो बहुत सोच कर देख कर काम करने वाला भी था, कुम गोसकी बात हो रही है, संयतस से चे संयतस का मतलब है संय माने होता है संग्यार मैमूरी यानि कि यह संयत जो अपनी पूरी पूरी इंफॉर्मिसन है उसको काम में लेके आता है और संयत भी लेता है उसको संयतस से बोलते है चे माने तो और होता ही है बहुत सारे जिगे यह आया है, चे माने और, चे माने यदी होता है और चे माने और धम जीविनो, धम जीविनी को मतलब है जो धम के अनुसार, प्राकरतिक चीजों के अनुसार अपनी जीविका चलाता है जो वही काम करता है जो प्रकरतिक हिसाब से ठीक काम है जैसे आजिवी को होता है सम्यक आजिवी का होता यानि अच्छी आजिवी का उसको धम जीवी नों भी बोलते है जीवन जीने वाला प्राकरतिक रूप से जीवन जीने वाला अच्छे काम करने वाला अपमतस्य का मतलब है जो एपमाद में रहने वाला है यानि कि वो कभी प्रमादी नहीं है एपमाद में रहता है हमें ऐसा बुलकुल अपने काम में लगा रहता है इधर दर्फ ध्यान नहीं भढ़काता यसो भी वड़ती यसो भी वड़ती ये दो शब्से मिलिका है यस और अभी वड़ती यस माने तो आप समझ सकते हैं कि गिलोरी बहुत ज़्यादा जिसकी ख्याती होती ऐसी महिला का ऐसी वड़ती का चारोतरफ यस बढ़ता है ये गाथा इस पिकार है इसका सरली करण करेंगे कथाकर गाथा का जो भगवान बुद्रे कही है तो इस सिंपल सब्दों में इस पिकार है जो उत्थान सील होता है यानि जो उत्थान सील होता है जो इसमतिवान होता है, जो समता में रहता है, जो उद्धोक्सील होता है, जो सहिया से काम लेता है, जो धमके नुसार काम करता है, जो बहुत सोचकर और समझकर काम करता है, जो जानकारी रखता है, जो सहिया रखता है, जानकारी रखता है, ऐसे व्यक्ति का यस हमेसा बढ़ यह इस कथा का सार है और भी सरल सब्दों में अगर हम कहेंगे तो इस कथा का सीधा सा सरल सा मतलब है कि जो महंती है, जो धुक्सिल है जो अपने आपको उठाने के लिए हमेशा प्रयासर रहता है आगे बढ़ने के लिए सोचता है जो बहुत ज़्यादा अच्छे कर्म करता है जो धम्मे के लिए सार काम करता है जो सोच समझ कर काम करता है जो परमाद में नहीं रहता यानि जो चोरी सराब जुआ वेबचार में नहीं रहता है जो बहुत ज़्यादा जानकारी के लिए सार सहीया है धन्यवाद स्टेक बuseum सबने WOW सकते हैं